हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, हम जब भी कोई ऐसी मूवी देखते हैं जो हमारी सेना के ऊपर बनी होती है, तो देखिए हम बहुत ही ज़्यादा एक कहते हैं उससे अटैच हो जाते हैं और हमारे दिल में एक सेना के प्रति बहुत ही ज़्यादा इमोशनलिटी देखने को मिलती है। और ये चीज़ हमने कई बार मूवीज़ में देखी है कि जो भी मूवी इस टाइप की बनती है वो करोड़ों रुपए कमा के ले जाती है। जी हाँ, तो देखिए इसी चीज़ को देखते हुए यहाँ पर भारत के रक्षा मंत्री ने, Rajnath Singh जी ने यहाँ पर घायल और शहीदों की मदद के लिए एक कह सकते हैं वेबसाइट लॉन्च की है जिसका नाम है मां भारती के सपूत। जी हाँ, इसमें क्या है कि जो भी कह सकते हैं कि शहीद होंगे या जो भी घायल परिवार होंगे तो उनकी मदद के लिए यहाँ पर देश का हर नागरिक, आम नागरिक भी इस वेबसाइट के थ्रू अपना कह सकते हैं कि कुछ योगदान, कुछ डोनेशन दे सकता है। जी हाँ, आपने देखा होगा कि जब कभी भी ऐसी कुछ घटनाएँ देखने को मिलती हैं कि बहुत बड़ी शहादत हमारे देश में होती है या कुछ बहुत सारी घटनाएँ घटती हैं, तो देश का आम नागरिक से लेके हर कोई उसमें अपना कंट्रीब्यूशन देना चाहता है, बट कैसे दे ये पता नहीं है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर मां भारती के सपूत एक वेबसाइट लॉन्च की गई है जिसके तहत अब देश का आम नागरिक, हर आदमी कैसे ना किस तरीके से, आप चाहें तो डोनेशन जो है अकाउंट के थ्रू दे सकते हैं, आप चाहें तो डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू दे सकते हैं। तो दोनों तरीके यहाँ पर ऑप्शन आपके लिए अवेलेबल है। आप चाहें तो डीडी बनवा के भेज सकते हैं, आप चाहें तो ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर सकते हैं और आप चाहें तो जो बैंक अकाउंट डिटेल्स आपको मिलेगी उसके तहत भी ये भेज सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे कैसे करके आप ये जो अपनी डोनेशन है आप वहाँ तक पहुँचा सकते हैं। बिल्कुल विश्वसनीय जो अकाउंट डिटेल्स हैं वो यहाँ पर आपको दी जाएंगी। तो शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। Raksha Mantri Rajnath Singh launched Maa Bharati Ke Sapoot website. देखिए आप इसको नोट कर सकते हैं, W W W dot maabharti ke Sapoot dot M O D dot G O V dot in. आप इस पर क्लिक करेंगे तो भी आप उस साइट पे पहुंच जाएंगे। For contribution to the armed forces battle casualties welfare fund. देखिए आर्म्ड फोर्सेस के बैटल कैजुअल्टीज के लिए जो वेलफेयर फंड बना हुआ है AFBCWF, इसके लिए यहाँ पर 14 अक्टूबर को, जी हाँ, New Delhi में एक फंक्शन हुआ था वार मेमोरियल में, उसके तहत ये घोषणा की गई थी। अगर हम बात करें AFBCWF जो है वो एक Tri-Services fund है। इनिशियली जो इसका शुरुआत हुई थी वो indianarmy के लिए था, लेकिन बाद में एयरफोर्स और नेवी यानी तीनों सर्विसेज के लिए इसको कंबाइंड कर दिया गया था। Which is utilised for grant of immediate financial assistance to the families of soldiers, sailors, airmen who lay down their lives or get grievously injured in active military operations. यानी अगर active military operations के दौरान कोई जवान शहीद हो जाता है या गंभीर रूप से घायल हो जाता है, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी तीनों सर्विस के लिए, तो देखिए उनकी फैमिली को immediate financial assistance देने के लिए इसकी शुरुआत की गई थी, इसकी स्थापना की गई थी। Rajnath Singh ने यहाँ पर लोगों को अपील करते हुए कहा, people to donate generously to honour the sacrifices of the soldiers and their families. It is our moral responsibility to help those who keep the country safe. कि जो हमारे देश को सुरक्षित रखने के लिए अपनी जान तक न्यौछावर कर देते हैं, तो हमारी भी कुछ नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि हम उनकी फैमिली को भी कुछ अपनी तरफ से यहाँ पर डोनेट कर सकें। While the government has initiated a large number of welfare schemes, government की तरफ से हालांकि बहुत सारी ऐसी welfare schemes हैं जो soldiers के लिए हैं, चाहे वो यहाँ पर शहीद हों या डिसेबल्ड हों during active combatant operations. There has been a strong public sentiment, but क्या देखा गया है, लोगों का पब्लिक sentiment देखा गया है, and request from citizens, corporate heads, banks and industries to contribute to the cause of welfare of the soldiers and their families. The website will enable people to contribute online directly into the fund. आप इस फंड में डायरेक्ट कह सकते हैं पैसा डोनेट कर सकते हैं और इसके लिए आप एक certificate of online contribution can also be downloaded. आप इस साइट से जाकर अपना सर्टिफिकेट भी डाउनलोड कर सकते हैं। Rajnath Singh ने देखिए कमेंट किया था कि armed forces for always protecting the sovereignty, unity and integrity of the country by responding to threats such as wars and cross border terror activities with courage and promptness. यानी साहस के साथ और तत्परता के साथ जो एक हमारी कह सकते हैं आर्म्ड फोर्सेस है, वो देश की एकता, अखंडता, इन सबको बचाने के लिए पूरी तरह से तैयार रहती है। Therefore it as the moral responsibility of the citizens to come forward and support the soldiers. तो देखिए देश के नागरिकों की भी ये नैतिक जिम्मेदारी बन जाती है कि उन soldiers और उनकी फैमिली को सेम वे में ट्रीट किया जाए जैसा वो जो soldiers हैं बॉर्डर पर खड़े होकर करते हैं नेशन को प्रोटेक्ट करके। Referring to the public support to the armed forces during 1962 and 71 wars, as also the bharatkeveer initiative. देखिए जब 1962 और 71 का जो वार हुआ था वहाँ पे भी लोगों से पब्लिक से सपोर्ट किया गया था और पब्लिक ने बहुत बढ़ चढ़ के यहाँ पर सपोर्ट किया था। कहते हैं कि इस तरह की कंडीशन थी कि लोगों ने, घर की महिलाओं ने अपने कह सकते हैं कि जो जेवर हैं वो सब भी वहाँ पर दे दिए थे कि भाई हमारे देश के सैनिकों के लिए जो भी चीज़ें हों वो तैयार किए जाएं, हथियार प्रोवाइड किए जाएं, खाना प्रोवाइड किया जाए, ये सब चीज़ें उस टाइम पे हुई थी। और देखिए जब रक्षा मंत्री अभी जो वर्तमान में हैं गृह मंत्री हुआ करते थे, जी हाँ Rajnath Singh ji जब गृह मंत्री हुआ करते थे तो उन्होंने सेंट्रल जो आर्म्ड फोर्सेस, पुलिस फोर्सेस हैं यानी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, उनके लिए एक इनिशिएटिव चलाया था bharatkeveer। He took for the welfare of the central armed police force personnel during his stint at the home minister.
He described the A B A F B C W F as one of the major steps in this direction, urging the people to contribute generously to the fund. Rajnath Singh ने कहते हैं, through this contribution citizens can contribute to the welfare of the armed forces and their families, the nation building as a whole. तो देखिए, अब इस जो पूरा का पूरा अभियान है, इस पूरे अभियान के गुडविल एम्बेसडर जो बनाए गए हैं वो हैं श्री अमिताभ बच्चन जी। देखिए, उनको कौन नहीं जानता है, तो उनको इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है कि वो इसका प्रचार प्रचार करें और लोगों तक इस चीज़ को फैलाएं कि भाई जो फौजी है वो आपकी रक्षा करता है, तो आपकी भी कुछ नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि आप भी उनकी families के लिए, उनको कुछ घटना दुर्घटना घटित होती है तो उनकी families के लिए आप भी अपनी तरफ से जो भी मिनिमम contribution हो वो कर सकें। ऑन this occasion, देखिए रक्षा मंत्री ने जो नेक्स्ट ऑफ किन है fallen heroes and disabled soldiers, उनको सम्मानित किया। और देखिए इसमें अगर आप देखें तो chief of defence staff, army, air force के चीफ्स एंड नेवी की तरफ से भी जो भी बड़े-बड़े अधिकारी थे वो सब यहाँ पर शामिल हुए थे। देखिए यहाँ पर एक कुछ परफॉर्मेंस भी हुई थी, पोएम श्री मनोज मुंतशिर शुक्ला के द्वारा, army symphony band, singer Mohit Chauhan, martial art performance भी हुई थी गतका और कलारीपट्टू के लिए। और देखिए duet by Shri L Subramaniam and Kavita Krishnamurthy ji के द्वारा भी। और देखिए जो एक्टर हैं जिन्होंने भी शेरशाह मूवी में देखे गए सिद्धार्थ मल्होत्रा जी, देखिए उन्होंने भी इसमें भाग लिया और उन्होंने भी यही बोला कि भाई हमारी जो सेना है बहुत ही शक्तिशाली और पूरे विश्व की बहुत अच्छी सेना है और हमें भी उसका सम्मान करना चाहिए। यहाँ पर chief of defence staff Anil Chauhan ji भी शामिल थे, आर्मी और नेवी की तरफ से जो चीफ थे वो भी थे। और देखिए ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट सूबेदार नीरज चोपड़ा भी कह सकते हैं प्रेजेंट थे वहाँ पर। Indian army on behalf of ministry of defence, देखिए ये जो फंड है इसको मिनिस्ट्री ऑफ defence के बिहाफ पे indianarmy मेंटेनेंट कर, मेंटेन करती है। तो देखिए अगर आपको डोनेट करना है तो आप क्या कर सकते हैं, आप बैंक से जाके डीडी डिमांड ड्राफ्ट बनवाएंगे। डिमांड ड्राफ्ट बनवा के आपको इस एड्रेस पर, पोस्टल एड्रेस है ये आपके सामने, इस पर आप सेंड कर सकते हैं। आप इस एड्रेस का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। Account section, adjutant general branch, ceremonial and welfare directorate, room number 281 B, south block, integrated headquarter of MOD army, New Delhi double one double zero double one. Alternately देखिए अगर आप चाहें तो देखिए बैंक अकाउंट में डायरेक्ट भी भेज सकते हैं। आपके सामने मैं दो अकाउंट नंबर शेयर कर रहा हूं, ये दोनों ही जो अकाउंट नंबर हैं ये वेरीफाइड हैं और पीआईबी की साइट से मैंने इनको लिया है। तो फंड नेम है armed forces battle casualty welfare fund, bank का नाम है Canara bank, south block, defence headquarter, double one double zero double one pin है वहाँ का न्यू दिल्ली का। और आईएफएससी कोड आप इसको नोट कर सकते हैं, C N R B double zero one nine zero double five. Account number भी आप देख सकते हैं nine zero double five two zero one zero one six five nine one five और ये सेविंग अकाउंट है। तो आप इस अकाउंट पे भी अपना जो ट्रांजैक्शन है वो कर सकते हैं। सेकंड अकाउंट भी आपके सामने है, नाम सेम रहेगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ये अकाउंट है, S B I N double zero double zero six nine one या I F S C code है और जो अकाउंट नंबर है वो है four zero six five zero six two eight zero nine four और ये भी सेविंग अकाउंट है। तो आप या तो पोस्टल के थ्रू या इन दोनों अकाउंट से आप ऑनलाइन डोनेशन जो भी बनता है कर सकते हैं। आप इस साइट पे जाके अपना सर्टिफिकेट भी डाउनलोड कर सकते हैं और चाहे तो आप साइट के थ्रू भी अपने अकाउंट से डायरेक्ट पैसे कटा सकते हैं, कुछ भी योगदान जो है दे सकते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपसे आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद इसमें एक जो ओटीपी आएगा आपके मोबाइल पे, वो ओटीपी डालेंगे तो उसमें आपका मेल मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, फिर आप कितना डोनेट करना चाहते हैं वो सब चीज़ें भी आप इसके थ्रू भी कर सकते हैं। तो देखिए ये आपके साथ में है कि आपको कैसे डोनेट करना है। लेकिन जब हम मूवी देख के इतने इमोशनल हो जाते हैं कि हम एकदम देशभक्ति की भावना जागृत हो जाती है, तो ये भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम भी कुछ ऐसा योगदान करें। हम मूवी देखने जाते हैं, लगभग ढाई सौ तीन सौ रुपये आराम से खर्च हो जाते हैं, तो अगर उसका भी एक बहुत छोटा सा अमाउंट आप इसमें डालेंगे तो शायद ज़्यादा बेनिफिशियल आपके लिए हो पाएगा। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो देखिए आपको क्या करना है, इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक शेयर करना है ताकि ये जो जानकारी है, ये जो अवेयरनेस है, ये पूरे लोगों तक, सभी तक पहुंचाई जा सके। चलिए फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।